Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Study King पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे CareerWill App पर किसी भी नए बैच में एडमिशन कैसे लें। यदि दोस्तों आप भी CareerWill के बैच में किसी भी न्यू बैच में एडमिशन लेना चाहते हो, जानना चाहते हो कि एडमिशन लेने की क्या प्रोसेस है, तो आज की इस वीडियो में आपको फुल इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम CareerWill App को ओपन कर लेते हैं। हम आपको बता दें दोस्तों, CareerWill एक ऑनलाइन एजुकेशन का प्लेटफॉर्म है जहां पर आप जीके, एसएससी के सभी एग्जाम की तैयारी कर सकते हो, स्टेट पुलिस एग्जाम की तैयारी कर सकते हो, रेलवे की तैयारी कर सकते हो और बहुत सारे एग्जाम होते हैं। मैंने यहाँ पर आप एसएससी की तैयारी कर सकते हो, SSC, CGL, CPO, MTS, CHSL, SSC के इस CareerWill पर आपको राकेश यादव सर, गगन सर, बहुत सारे बेहतरीन टीचरों की, दिल्ली मुखर्जी नगर के बेहतरीन टीचरों की क्लास मिल जाएगी, गोपाल सर की भी क्लास मिल जाएंगी। तो दोस्तों CareerWill से बहुत सारे टीचर जुड़े हुए हैं। यहाँ पर आप नाइन टेंथ की भी स्टडी कर सकते हो, ट्वेल्थ की भी कुछ बैचेस आते हैं और एनडीए के भी कभी-कभी बैचेस आते हैं, जीके के बैचेस आते हैं। तो आप इनमें से किसी के बैच को भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों इस प्लेटफॉर्म पे आपको न्यूनतम फीस में बैच मिल जाते हैं। दोस्तों जो इस CareerWill की बहुत ही बेहतरीन बात है, क्योंकि आपको दोस्तों मिनिमम प्राइस में बहुत अच्छा खासा कंटेंट मिल जाता है। अब आपको हम बता दें, जैसे भी कोई भी न्यू बैच आता है तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन ऊपर ही मिल जाता है। यहाँ पर वो जो बैच का एड टाइप का होता है वो ऊपर ही बैनर लगा होता है, आप देख सकते हो। मान लीजिएगा ये बैच आया है न्यू वाला, इसमें एडमिशन लेना है तो कैसे लें। ये बारह तारीख से शुरू हो रहा है, बारह अक्टूबर से, और इसकी जो रजिस्ट्रेशन की फ़ीस है, फ़ीस स्टार्ट है वो दस तारीख तो दस तारीख से शुरू हो जाएगी। तो इसमें तो हम अभी एडमिशन नहीं ले सकते। इधर से बता देते हैं कोई से बैच में जिसके एडमिशन की लिंक स्टार्ट हो चुकी हो, ऐसे बैच के बारे में बता देते हैं। देख सकते हो ये वाले, ये बैच हो रहा है पाँच अक्टूबर से शुरू, और इसकी जो रजिस्ट्रेशन खरीदने की जो लिंक हो जाएगी, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट फ्रॉम पाँच अक्टूबर से ही इसके शुरू हो जाएंगे। इसकी फ़ीस देख सकते हो, यहाँ से इतनी फ़ीस है। तो दोस्तों यहाँ से तो आप बैच की सारी जानकारी ले सकते हो, लेकिन यहाँ से एडमिशन नहीं देख सकते हो। मैं इन पर क्लिक करूँगा तो एडमिशन के लिए इधर से कुछ भी लिंक नहीं दी गई है। तो अब आप सोच रहे होगे एडमिशन कैसे लेना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इधर आना है लाइव क्लासेस वाले ऑप्शन पे। आपको लाइव क्लासेस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देख सकते हो जितने भी न्यू बैच आते हैं उनका नोटिफिकेशन यहाँ पे मिल जाता है और यहीं से आप एडमिशन ले सकते हो। मैं आपको दिखाऊंगा कैसे ले सकते हैं। देख सकते हो न्यू बैचेस, न्यू बैचेस, ये सारे में अभी आप एडमिशन ले सकते हो। सभी बैचों में एडमिशन ओपन होंगे, यहाँ तक के यहाँ तक के जितने भी बैच हैं सभी में एडमिशन ओपन है। तो आप किसी में भी इनरोल कर सकते हो, एडमिशन ले सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये, ये दिख रहा है गगन सर का C G L mains math V O D batch. अब इसमें मान लीजिएगा आपको एडमिशन लेना है तो कैसे लें। आप सबसे पहले यहाँ से चॉइस कर लीजिएगा जिसमें भी एडमिशन लेना हो, जिस भी बैच में आपको एडमिशन लेना हो उस पर क्लिक कर दीजिएगा। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ।
क्लिक कर दिया। अब दोस्तों आपको यहाँ पर जो डेमो क्लास होती हैं वो देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर नोट्स खरीद सकते हो, खरीद नहीं सकते हो, यहाँ पे आपको बैच में नोट्स मिल जाएंगे, यहाँ से वीडियो मिल जाएंगी। ये सब नोट्स वगैरह आपको बैच को परचेस करने के बाद मिलेंगे। और यहाँ से दिख रहा है फीस कितनी है, वन फोर डबल नाइन, यहाँ से फीस वगैरह देख सकते हो। और दोस्तों इसी के नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा बाय नाउ का। सॉरी दोस्तों वीडियो प्ले हो गई थी। यहाँ से ऑप्शन मिल रहा है बाय नाउ का, यहाँ पर आप देख सकते हो बाय नाउ, बाय नाउ का ऑप्शन भी मिल रहा है। तो यहाँ से आप इस बैच को बाय कर सकते हो। मैं बाय नाउ पर क्लिक कर देता हूँ। अब देख सकते हो यहाँ पे लिखा है मेक पेमेंट। अब दोस्तों आपको मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों थोड़ी लोडिंग हो रही है, मैं दिखा देता हूँ आपको। Please wait loading. अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ से आप फीस भी चेक कर सकते हो एक बार, और यहाँ से आपकी ईमेल आईडी देख सकते हो कि किस बैच में, मतलब जिस अकाउंट से आप लॉगिन हो उसी में आपका एडमिशन होगा या नहीं। यहाँ से ईमेल आईडी चेक कर सकते हो अपनी, और यहाँ से अपना मोबाइल नंबर चेक कर सकते हो। अब यहाँ से आपको पेमेंट्स के ऑप्शन मिल रहे हैं। सबसे पहले ऑप्शन है वॉलेट का, पेटीएम से कर सकते हो, फ्री चार्ज से कर सकते हो, और भी बहुत सारे हैं, पे ऐप है, जियो मनी है, ऑक्सीजन है, इस प्रकार के बहुत सारे वैलेट हैं। और इसमें दोस्तों अनादर वैलेट भी मिल जाएंगे। यहाँ पर क्लिक करके आप और सारे वैलेट भी देख सकते हो। यहाँ लिखा है सिलेक्ट अनादर वैलेट, तो दूसरे वैलेट भी चेक कर सकते हो। अब जो सेकंड ऑप्शन है ये कार्ड का, यानी कि कार्ड से, यानी कि आप यहाँ से जो आपका डेबिट क्रेडिट कार्ड होता है वहाँ उससे पे कर सकते हो। यहाँ पे आपको डेबिट क्रेडिट कार्ड का नंबर डालना होगा, यहाँ पर उसकी एक्सपायरी डेट डालनी होगी, यहाँ पर सी वी वी नंबर डालना होगा, और यहाँ पर नेम ऑन कार्ड, आपका भी जो भी नाम है जो कार्ड पे डला हुआ है उसको डालना होगा। अब दोस्तों जो थर्ड ऑप्शन है वो है बैंक का। यहाँ से आप डायरेक्ट बैंक के द्वारा, नेट बैंकिंग के द्वारा भी पे कर सकते हो। ये किस किस सभी बैंकों को सपोर्ट करता है, वैसे S B I, H D F C, I C I C I, Axis, Kotak, I B O. तो दोस्तों यहाँ से यदि आपका इनमें से कोई सा भी बैंक नहीं है तो यहाँ से ऑप्शन दिख रहा है सिलेक्ट अनदर बैंक, तो इस पर भी क्लिक करके आप और दूसरे बैंक, बैंक से भी पेमेंट कर सकते हो। अब दोस्तों जो लास्ट ऑप्शन मिल रहा है अदर, अदर पर भी हम क्लिक करके दिखा देते हैं। अदर पर आपको ऐसे दिखा दे रहा है यूपीआई से करना हो, गूगल पे से करना हो, बैंक कार्ड, वैलेट, तो ये सारे यहाँ पर पेमेंट्स ऑप्शन दिख रहे हैं कि इन इनसे आप पे कर सकते हो। दोस्तों मैंने अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर आपको ब्लर सा दिख रहा होगा, मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको ब्लर ब्लर दिखेगा इतने एरिया में, क्योंकि दोस्तों इसमें मेरी पर्सनल डिटेल है, यानी कि मेरी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है, इसीलिए मैंने इसको ब्लर कर रखा है। नहीं आप सोचो कि ये क्या है, इसीलिए इसको ब्लर कर रखा है क्योंकि इसमें मेरा मोबाइल नंबर दिख रहा, वहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर शो होगा और ईमेल आईडी, तो उसको मैं हाइड करना चाहता हूँ, इसीलिए उसको हाइड किए हूँ। अब दोस्तों आपको जो भी उचित लगे वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हो। यदि आप पे पेटीएम से करना चाहते हो तो पेटीएम से कर सकते हो। मैंने कार्ड का ऑप्शन भी दिखा दिया कि कार्ड से कैसे पे होगा, तो कार्ड की सारी डिटेल भर के पे हो जाएगा। बैंक का ऑप्शन बता दिया, नेट बैंकिंग से सारी डिटेल भर के वहाँ से भी पे हो जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं हम पेटीएम की, क्योंकि दोस्तों हम आपको पेटीएम बता देंगे, क्योंकि अधिकतर लोग पेटीएम ही यूज करते हैं और पेटीएम से अधिकतर लोग कर लेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको पेटीएम पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे मैंने पेटीएम पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर देख सकते हो पेटीएम लिखा आ चुका है। अब यहाँ पर दिख रहा है पे नाउ का बड़ा सा बटन, तो इस पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। पे नाउ वाले ऑप्शन पे मैंने क्लिक कर दिया। अब लोडिंग हो रही है, देख सकते हो यहाँ पर अब आपका पेमेंट शो हो रहा है। यहाँ पर पेमेंट शो हो गया। अब यहाँ से आपका मोबाइल नंबर लिंक करने को बोल रहा है, यानी कि जिस भी पेटीएम नंबर से आप पेमेंट करना चाहते हो वो वाला मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना। दोस्तों मैं मान लीजिएगा इसी नंबर से करना चाहता हूँ तो मैं प्रोसीड पे क्लिक कर दूँगा और यहाँ से आपका नंबर चेक कर लेना, मतलब जिस भी पेटीएम अकाउंट से आप पे करना चाहते हो वही नंबर होना चाहिए। प्रोसीड पे क्लिक कर देते हैं। अब एक ओटीपी आएगा, क्योंकि दोस्तों ये आपके पेटीएम को वेरीफाई करेगा तभी आपका पेमेंट हो पाएगा। तो ओटीपी आएगा, फिर उस ओटीपी को डाल के वेरीफाई हो जाएगा, उसके बाद हम पेमेंट कर सकते हैं। तो ओटीपी आ जाने दीजिएगा, दो मिनट आप वेट कर सकते हो। अभी तक तो ओटीपी नहीं आया है दोस्तों। देख सकते हो दोस्तों पेटीएम का जो भी ओटीपी था वो रिसीव हो चुका है और ओटीपी कितना है, दो सौ पाँच सौ तिरसठ। तो हम इसको फिलअप कर देते हैं दोस्तों। इस प्रकार का ओटीपी आ जाने के बाद आपका जो भी अकाउंट है वो वेरीफाई हो जाएगा। फाइव सिक्स थ्री दो सौ पाँच सौ तिरसठ एक बार मैच कर लेते हैं। हाँ दोस्तों, अब उसके बाद जो वेरीफाई का आइकन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना, जिससे आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। तो देख सकते हो दोस्तों वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे दिख रहा है हमारा पेटीएम बैलेंस है कितना, दस रुपये, और यहाँ पे जो फीस दिख रही है वो है एक हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। तो दोस्तों जो पेमेंट है वो नहीं हो पाएगा। यहाँ पे इसने बता दिया है कि पहले आप ऐड कर लीजिएगा रुपये, जो कार्ड नंबर ये दिख रहा है कार्ड नंबर ये डाल के आप पहले एक हज़ार चार सौ नवासी रुपये ऐड कर लीजिएगा, और दस मेरे में है तो एक हज़ार चार सौ निन्यानवे हो जाएंगे। और यहाँ से ऑप्शन भी बता दें, क्रेडिट कार्ड नेट बैंकिंग से भी पेटीएम में ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों जब भी आपके पेटीएम में इतने रुपए हों तभी आप पेमेंट करना। जैसे कि देख सकते हो मेरा अभी पेमेंट नहीं होगा, मुझे रुपए ऐड करने होंगे। यदि आपके में रुपए होंगे, यहाँ पर वैलेट में देख सकते हो, यदि आपके में इतने रुपए होंगे तो आप यहाँ से डायरेक्ट दोस्तों पे पर करके पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डायरेक्ट आपका बैच में एडमिशन हो जाएगा। यहाँ से आपका बैच में जो भी करना है एडमिशन तो उसमें एडमिशन हो जाएगा। मुझे इस बैच में एडमिशन नहीं लेना है तो मैं आपको नहीं दिखाऊंगा कि ये कैसे करना है। आपको कुछ नहीं करना, जो अभी मैंने ओटीपी बताया ना, ओटीपी आया, उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके डायरेक्ट ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। और यदि आपके में ये पैसे होंगे इतने तो ये ऑप्शन कुछ भी नहीं आएगा, डायरेक्ट यहाँ पे जो पे वाला ऑप्शन है ये आएगा। डायरेक्ट यहाँ पर पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपका डायरेक्ट पे हो जाएगा।
और आपका उसी बैच में एडमिशन कर दिया जाएगा। इसकी आपकी ईमेल पर भी मेल आ जाएगा, आपको मैसेज भी आ जाए आ जाएगा और आपका जो भी बैच में एडमिशन हुआ है, अब हम आपको बता देते हैं वो कहाँ पे दिखेगा। यहाँ पे जो माई कोर्स का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि किस कोर्स में आपका एडमिशन हुआ है। मैंने दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज में एडमिशन ले रखा है, देख सकते हो इतने में। अब दोस्तों मैंने आपको संपूर्ण प्रोसेस बता दी है कि एडमिशन कैसे लिया जाता है, CareerWill पर किसी भी नए बैच में एडमिशन कैसे लें। तो दोस्तों इस प्रकार आप किसी भी बैच में एडमिशन ले सकते हो। आपको सिर्फ ज़रूरत है किसी भी वॉलेट से पे करने की और उस वॉलेट में उतना मनी होना चाहिए जितने भी आपका पे कर रहे हो। तो दोस्तों यहाँ से आप सारी जानकारी ले सकते हो। हमने आपको इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी है कि किसी भी बैच में एडमिशन कैसे लें। और दोस्तों मान लीजिएगा कोई भी बैच कुछ दिनों बाद स्टार्ट होने वाला है और यदि आप सोच रहे हो उसमें एडमिशन लेना है तो कैसे लेंगे, इस प्रकार लेंगे। जैसे कि ये बैच हो रहा है बारह तारीख से शुरू और यहाँ पे लिखा है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट फ्रॉम दस अक्टूबर 2020 शाम को सात बजे से, देख सकते हो। तो दोस्तों इसमें आप 9 अक्टूबर को एडमिशन नहीं ले सकते हो। इसमें जो एडमिशन की रजिस्ट्रेशन जो लिंक होगी, आप एडमिशन करने की जो लिंक होगी वो 10 तारीख को ओपन होगी। ऐसा नहीं है कि आप ये 12 तारीख को दिख रहा है और आज कितनी तारीख है, 9 तारीख को आप लेना चाहो तो इसको नहीं खरीद सकते हो। इसको आप 10 के बाद ही खरीद सकते हो, 10 तारीख को ही खरीद सकते हो। तो दोस्तों हमने आपको बताया कि CareerWill पर किसी भी बैच में एडमिशन कैसे लें। तो दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर देना, लाइक कर देना। धन्यवाद दोस्तों।